मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. नागपुर की बीजेपी नेता सना खान की जबलपुर में हत्या की गई है। बताया जा रहा है कि 2 अगस्त से सना खान लापता थी। वहीं इस मामले में एक बड़ी जानकारी भी सामने आई है कि सना खान के पति अमित साहू को इस हत्या के आरोप में गिरफ्तार किया गया है। इसके बाद आरोपी ने अपना जुर्म भी कबूल कर लिया है। सना खान की हत्या का आरोपी अमित उर्फ पप्पू साहू ने ये जुर्म कबूल किया है कि उसने ही सना खान की हत्या करके शव को हिरन नदी में फेंक दिया था। इसके बाद पुलिस ने शव को ढूंढने की कोशिश भी कर रही है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 4 महीने पहले ही अमित के साथ सना ने कोर्ट मैरिज की थी। 2 अगस्त को सना अमित से मिलने के लिए जबलपुर आई थी, जहां दोनों के बीच में विवाद हुआ था। पुलिस की पूछताछ में जानकारी सामने आई थी कि अमित के कार की डिक्की में खून के निशान मिले थे। आपको बता दें कि यह अमित की दूसरी शादी थी। सना खान और अमित की शादी की सर्टिफिकेट की सत्यता की भी पुलिस जांच कर रही है। आपको बता दें कि 2 अगस्त को सना के लापता होने के बाद परिवार वालों ने डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस से न्याय की गुहार लगाई थी। इसके बाद पुलिस सना की तलाश में जुट गई थी। बताया जा रहा है कि पुलिस कई दिनों से सना की तलाश कर रही थी और अब सना की हत्या का सनसनीखेज मामला सामने आया है। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है।
जबलपुर पुलिस को मिला, चूँकि उसकी लगातार चार अगस्त से हम तलाश कर रहे थे, जो कि आज गोरा बाजार में जो जिंडास कॉलेज है उसके आगे वो उसको हिरासत में लिया गया और हिरासत के पश्चात नागपुर पुलिस और जबलपुर पुलिस के गोरा बाजार के थाना प्रभारी लगातार पूछताछ उनसे लगातार की है। इसी जानकारी में आया है कि उसने उसकी हत्या की है और हत्या का कारण भी आपस का झगड़ा, कुछ पैसे का झगड़ा, कुछ अभद्र भाषा का झगड़ा के आते ही उन्होंने उसको अभद्र भाषा में बात की और झगड़ा कुछ हुआ है उनमें और डंडे से उसको चोट मारना बताया है उसने और उसको फिर ले जा कर के रात्रि को जो बेलगड़ा थाना है उसके पास मेरे गांव के पास एक हिरण नदी के पुल पे से उसने फेंकना बताया है, ऐसा उसका कहना है।